Hey guys, it's kh4rb here and आज हम बात करेंगे MIUI 12 के बारे में। तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि 27 तारीख को Xiaomi MIUI 12 and Mi 10 Youth Edition को लॉन्च करने वाला था, जो कि आज लॉन्च हो चुके हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको ऑफिशियली MIUI 12 में कौन कौन से फीचर्स देखने को मिलते हैं एंड आपको जो ग्लोबल स्टेबल अपडेट आएगा उसमें कौन से फीचर्स देखने को मिलेंगे। साथ ही हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि आपके डिवाइसेस में MIUI 12 का अपडेट आएगा कि नहीं। इस वीडियो के एंड में मैं आपके एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट दे दूंगा जो कि ऑफिशियली Xiaomi ने कंफर्म कर दी है, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो गाइस बिना किसी देरी के जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज अगर सबसे पहले चेंजेस की बात करें तो अब तक जो आपने वीडियो देखी है वो स्पेस एक्सप्लोरेशन के ऊपर बेस्ड है। जी हाँ गाइज, इस बार MIUI ने और Xiaomi ने मिलके स्पेस एक्सप्लोरेशन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग एंड सुपर वॉलपेपर्स को डिज़ाइन किया है, जो आपकी lock screen and mobile phone की होम स्क्रीन को बहुत ज़्यादा अमेजिंग बना देंगे। इसके बाद अगर हम अगले चेंजेस की बात करें तो आप यहाँ पे फील रियल लिखा देख रहे होंगे। फील रियल का मतलब है कि आपकी जो भी एनिमेशंस हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपकी वेदर ऐप के अंदर एनिमेशंस है, यहाँ पे आपको डायनेमिक वेदर देखने को मिलेगा, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। जब भी स्काई क्लीन होगा तो आपको एक क्लीन लेआउट देखने को मिलेगा, जब भी यहाँ पे आपको बारिश होगी तो आपको बारिश देखने को मिलेगी। ये बहुत ही अमेजिंग एनिमेशन के साथ चेंज होता है ना, आपको बिल्कुल लाइव फीड दिखाता है। यहाँ पे आप इस वीडियो में या इस एनिमेशन में देख सकते हैं कि ये कैसे काम करेगा। इसके बाद अगर हम इसके एनिमेशन की बात करें तो Xiaomi ने इसे फिजिकल एनिमेशन इंजन को डेवलप किया है, जिसे कि वो रेंडरिंग मैकेनिज्म के थ्रू यूज़ करते हैं MAML illustration engine का यूज़ करके। इसमें आपको बहुत ही अमेजिंग एनिमेशन एंड बहुत ही परफेक्ट डायनेमिक राउंडेड कॉर्नर्स देखने को मिलेंगे अपने पूरे सिस्टम UI में। इसमें आपको बहुत ही अमेजिंग विजुअल इफेक्ट्स भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जब भी आप कोई आइकन को अनइंस्टॉल करते हैं तो उसमें आपको कैसे एनिमेशन देखने को मिल रही है। इसके बाद अगर हम अगले चेंजेस की बात करें तो यहाँ पे आपको बटन सिमुलेशन एनिमेशन क्लिक्स देखने को मिलेंगे जब भी आप किसी भी बटन्स पे नोटिफिकेशन बार में क्लिक करेंगे। जी हाँ गाइज, आप यहाँ पे थोड़ा सा देख सकते हैं कि इस बार आपको कैसा नोटिफिकेशन पैनल मिलने वाला है। आपको यहाँ पे नए कलर्स एंड नई एनिमेशन को इंट्रोड्यूस किया गया है ना। आप यहाँ पे ये चार बटन्स को देख सकते हैं कि कितने अमेजिंग लग रहे हैं। इसके बाद अगर हम अगला जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एप्लीकेशंस के इनर ग्राफिक्स हैं उनको भी चेंज कर दिया गया है। आपको यहाँ पे सिक्योरिटी एप्लीकेशन दिख रही है जिसमें आपको नई एनिमेशन देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको न्यू विजुअल UI देखने को मिल रहा है अपने सारी इनर एप्लीकेशंस में। एंड गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे डिजिटल वेलबींग का कितना अच्छा ऑप्शन दिया गया है, जिससे कि आप अपनी हर ऐप को ट्रैक कर सकते हैं कि आपका फ़ोन कितनी देर तक चार्ज हुआ, कितनी देर तक डिस्चार्ज हुआ और कौन सी एप्लीकेशन आपकी कितनी ज़्यादा बैटरी यूज़ कर रही है। इसके बाद आपको नया स्टोरेज मैनेजर देखने को मिलता है जिसमें आपको बहुत ही अमेजिंग UI दी गई है, जिससे कि आप बहुत ही आसानी से समझ पाएंगे कौन सी चीज़ आपका सबसे ज़्यादा स्टोरेज खा रही है।
इसके बाद अगर हम बाकी चेंजेस की बात करें तो आप यहाँ पे टैगलाइन पढ़ सकते हैं, everything is moving and pleasing. इसका मतलब ये कि आपके सिस्टम UI के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सब बहुत अच्छे एनिमेशन के साथ मूव या फिर हिलेंगे, जैसे कि आपको मैं अभी आगे वीडियो में दिखाई दूंगा। तो इसके बाद जो इसका मेन चेंजेस है जो आपको MIUI 12 को सबसे अलग बनाता है वो गाइज है इसकी प्राइवेसी प्रोटेक्शन। जी हाँ गाइज, इसमें Xiaomi ने इतनी ज़बरदस्त प्राइवेसी प्रोटेक्शन दी है कि आप अभी तक किसी भी android फ़ोन में ऐसा नहीं देखा होगा। तो गाइज आप यहाँ पे फ्लेयर्स लिखा देख सकते हैं। Xiaomi का डेवलप किया गया एक AI security engine है जो कि आपकी सारे फ़ोन की प्राइवेसी को मेंटेन करता है। यहाँ पे आप अपने सारे सेंसिटिव बिहेवियर्स देख सकते हैं हर एप्लीकेशन का कि किस टाइम किस एप्लीकेशन ने किस सर्विसेज की डिमांड करी है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं कि आपकी कोई भी एप्लीकेशन अगर आपके बैकग्राउंड में माइक, कैमरा या फिर लोकेशन का यूज़ कर रही होगी तो आप फ्लेयर की मदद से उसे देख सकते हैं। इसके बाद गाइज अगर हम अगले फीचर की बात करें तो आपको यहाँ पे एक permission only in app usage का फंक्शन देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप हर एप्लीकेशन को अपनी मर्जी से परमिशन दे सकते हैं कि वो आपका लोकेशन या फिर आपका कैमरा कितनी देर तक आपकी इन्फॉर्मेशन के बिना यूज़ कर सकती है। एंड गाइज जो एप्लीकेशन हाई रिस्क की कैटेगरी में आती होगी वो आपका कोई भी कैमरा, माइक या फिर आपकी स्क्रीन का यूसेज नहीं देख पाएगी, उसके लिए आपको सारे परमिशन ऑटोमेटिकली क्लोज रहेंगी। इसके बाद अगर हम अगले चेंजेस की बात करें तो ये सेफ शेयरिंग के नाम से आता है, जहाँ पे आपको फ़ोटो वीडियो शेयर करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं कि Xiaomi, Vivo, Mi, Realme, Oppo, यहाँ पे आप इन सभी फ़ोन्स में मी शेयर या फिर शेयर मी के थ्रू अपना डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एंड इसकी भी प्राइवेसी और सिक्योरिटी को बढ़ा दिया गया है कि अगर आप कोई भी फ़ोटो शेयर कर रहे हैं तो आप उसके अलावा कोई भी और डाटा लीक ना हो। इसके बाद अगर हम अगले फीचर की बात करें तो यहाँ पे एक हिडन मास्क सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि आपको सिर्फ चाइना में देखने को मिलेगा। अभी तक ग्लोबल के लिए इसकी कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई है। इसका मतलब यह है कि आप जब भी कोई एप्लीकेशन यूज़ करेंगे तो आप उसे बिना एप्लीकेशन परमिशन के यूज़ कर पाएंगे। एंड आपकी जो आइडेंटिटी है, फॉर एग्जांपल आपका IP address, आपका वाईफाई या मैक एड्रेस, वो इसके थ्रू मास्क हो जाएगा एंड कोई भी ट्रैक नहीं कर पाएगा कि आप कहाँ से या फिर कौन से एप्लीकेशन में कितना यूसेज बना रहे हैं। एंड गाइज आपको यहाँ पे एक प्राइवेसी मैनेजमेंट का भी फीचर देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप अपनी सारी प्राइवेसी को एक ही जगह से कंट्रोल कर पाएंगे। इनका कहना यह है कि हमारी जो प्राइवेसी प्रोटेक्शन कैपेबिलिटीज़ हैं उन्होंने industry leading privacy protection certificate and testing को पास किया है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्हें कितने सारे सर्टिफिकेट मिले हैं। यहाँ पे आप BSI की तरफ से 3 certificate and DJCP trust E and TUV Rheinland की तरफ से भी सर्टिफिकेट मिला है। इसके बाद अगर हम आगे की बात करें तो इन्होंने यहाँ पे क्लेरिफाई करा है कि ये जो भी इन्फॉर्मेशन लेंगे उसे किसी से भी शेयर नहीं करेंगे एंड आपकी प्राइवेसी का पूरा पूरा ध्यान रखेंगे। तो इसके बाद अगर हम अगले फंक्शन की बात करें तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि इंटीमेट फंक्शन का टेक्स्ट लिखा गया है। इसका मतलब ये है कि आपको जो भी फीचर्स एंड फंक्शंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होंगे एंड बहुत ही ज़्यादा प्लीजिंग होंगे आपकी आंखों को देखने के लिए। तो गाइस इसके बाद का फीचर ये है कि अगर आपको कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो आप उस नोटिफिकेशन को ड्रैग डाउन करके ऐसे स्मॉल विंडो में साइड में कर सकते हैं। इससे आपकी मल्टीटास्किंग बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी एंड आपकी जो विंडो है वो एक स्मॉल विंडो में ट्रांसफॉर्म होकर आप साथ के साथ चैटिंग एंड साथ के साथ कोई भी वीडियो भी देख सकते हैं।
इसके बाद अगर हम अगले मेजर फीचर की बात करें जो आपको android में भी देखने को मिलते हैं, तो ये होगा AI call and accessibility services. AI call का मतलब ये है कि गाइज यहाँ पे आप अंडरस्टैंड मोर पे क्लिक करके देख सकते हैं, यहाँ पे आप ऑटोमेटिकली आंसर सेट कर सकते हैं कोई भी कॉल के लिए। एंड अगर आपको कोई भी कस्टम ओपनिंग वर्ड बोलना हो तो यहाँ पे AI आपका सारा काम कर देगी। जब भी आपको कोई कॉल करेगा तो आपकी AI उसे आंसर करेगी। यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं कि वो उन्हें क्या जवाब दे। ये बहुत ही अमेजिंग फीचर है गाइज, अभी तक ये आपको किसी भी फ़ोन में देखने को नहीं मिला है, सबसे पहले MIUI में ही आएगा। एंड यहाँ पे आप एक्सेसिबिलिटी फीचर्स की बात करें तो आपको यहाँ पे नई रिकॉर्डिंग ऐप दी जाएगी जो कि गूगल रिकॉर्डर की तरह ही काम करेगी, जो कि सामने वाले बंदे और आपकी कन्वर्सेशन को साथ के साथ टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगी अगर आप दो बंदों की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं नोट्स का एक स्क्रीनशॉट देखने को मिल रहा है जहाँ पे साथ के साथ आपकी जो वॉइस है वो टेक्स्ट में ट्रांसलेट हो रही है। इसके बाद अगर हम आगे की बात करें तो आपको यहाँ पे हेल्थ के लिए दो ऐप्स देखने को मिलते हैं, जहाँ पे एक है Xiaomi health and एक है स्प्लिट स्ट्रिंग एल्गोरिथम। Xiaomi का कहना है कि उन्होंने इसे सेल्फ डेवलप किया है AI motion algorithm को, ताकि वो लो पावर कंजप्शन करे, आपको एक्यूरेट आइडेंटिफिकेशन दे आपके सारे स्टैट्स की। इसकी वजह से आप अपनी जो हेल्थ का डाटा है वो बहुत ही ईजिली एंड बहुत अच्छे से रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो इसके बाद जो गाइज MIUI के और फीचर्स बचे हैं उनके बारे में आपको बता दूं। सबसे पहले इसमें आपको वीडियो टूल बॉक्स देखने को मिलेगा, जिसमें आपको बहुत सारे वीडियो के अंदर फीचर्स देखने को मिलेंगे, जिसमें आप अपनी वॉइस भी चेंज कर सकते हैं कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करते हुए। इसके बाद आपको अगले फीचर्स देखने को मिलेंगे, आपको यहाँ पे लिस्ट ऐप देखने को मिलेगी जहाँ पे आप कोई भी कस्टम लिस्ट बना सकते हैं। एंड आपको एक मिनिमलिस्टिक मोड भी देखने को मिलेगा, जिससे आप बहुत ही ईजी से, जैसे जो भी एज्ड पर्सन होते हैं वो इसको बहुत आसानी से यूज़ कर पाएंगे। इसमें आपको एक स्मार्ट ट्रैवल के लिए ऐप दी गई है, जिससे कि आपकी ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगी, जिसमें आपको हर चीज़ के परफेक्ट टाइम पे परफेक्ट नोटिफिकेशन या रिमाइंडर दिए जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे 2000 से ज़्यादा AMOLED screen पे जो ग्राफिक्स यूज़ होते हैं या फिर जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में ग्राफिक्स यूज़ होते हैं वो 2000 से ज़्यादा नए ग्राफिक्स को ऐड किया गया है। इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको MIUI 12 में 3 नई ऐप देखने को मिलेंगी, जो होंगी Mi Care, Mi Work and Mi Go। इसके बाद अगर हम डार्क मोड की बात करें तो इसमें आपको डार्क मोड 2.0 देखने को मिलता है, जो कि सिस्टम वाइड डार्क मोड है एंड ये बिल्कुल अच्छे से काम करता है। ये हर ऐप में आपको देखने को मिलेगा जो भी आप MIUI 12 में यूज़ करेंगे। इसके बाद जो लास्ट एंड फाइनल फीचर्स है इसका, वो है इसका गेम एक्सेलरेशन। जी हाँ गाइस, इसमें आपको गेम टर्बो 3.0 देखने को मिलता है, जहाँ पे आप प्राइवेसी के लिए किसी से भी गेम के अंदर बात करते हुए अपनी वॉइस चेंज कर सकते हैं बहुत सारे अलग अलग कैरेक्टर्स में, जैसे कि कोई भी गर्ल, बॉय या फिर कोई भी रोबोटिक वॉइस। इसमें आपको गेम टर्बो 3.0 देखने को मिलेगा, जिससे आपकी परफॉर्मेंस एंड आपकी जो भी डाटा की स्पीड है गेम खेलते हुए, जैसे कि आप कोई भी ऑनलाइन गेम खेलते हैं, जो आपकी पिंग है वो भी बहुत ज़्यादा हाई रहेगी पहले से, एंड आप इसमें साथ के साथ वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। इसमें आपको एक और अमेजिंग फीचर्स दिया गया है, जिसके थ्रू आप कोई भी फुटस्टेप्स या फिर गेम के कलर्स को अपने हिसाब से चेंज कर पाएंगे, जिससे कि आपको एनिमीज देखने में आसानी हो। तो गाइज़ अभी तक यही थे सारे फीचर्स MIUI 12 के बारे में। अगर हम इनके एलिजिबल डिवाइस की बात करें तो आप नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे एलिजिबल डिवाइसेस की या फिर जो फर्स्ट बैच होगा जिसमें MIUI 12 देखने को मिलेगी उनकी लिस्ट दी गई है।
अगर मैं आपको डिटेल में बताऊं तो यहाँ पे आप देखने को मिल सकते हैं ये सारे वो डिवाइसेस हैं जिनमें सबसे पहले आपको MIUI 12 देखने को मिलेगा। तो गाइज़ यही थी सारी इन्फॉर्मेशन MIUI 12 के बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.
Yeah.